नमस्कार जैने स्वागत है आपका ओली न्यू नेशन में गुजरात में लोजिहात का एक मामला सामने आया है इस मामले को जानने के बाद आपको लगेगा कि कुछ बदलता दिख रहा है इस देश में क्योंकि एक समय था जब लोजिहात पे कोई चर्चा नहीं करना चाहता थ लेकिन आत्पूरे देश में लोजिहात पे चर्चा हो रहा है और ऐसे लोग जो किसी का जबरन धर्म परिवर्तन करते हैं या बहला फुचला के धर्म परिवर्तन करने का प्रयास करते हैं ऐसे लोगों पे सरकारे भी अपना रुख साप कर चुकी हैं और खासत और से जिन जिन प्रदेशों में भारती जंता पार्टी की सरकार है वहाँ पे सरकार का जो एक पक्ष है कि साब तवर पे लोजहात किसी के साथ ना होने पाए किसी के कोई बरगला के बहला फुसला के या उससे जबरन धर्म परिवर्तन ना करा जाए पूरी खबर हम आपको बताएंगे कि कैसे एक लड़की ने धर्म परिवर्तन कर लिया या घर्म परिवर्तन कराया गया उसके बाद जब जनताने वहां की लोगों ने और खास तोर से हिंदु वादी संगठनों ने दबाओ बनाया तो पुलिस ने मुंबई से उठा के लाया गुजरात में गुजरात में लड़की को अपने घर बेजा लड़के को उसके घर बेजा उसके बाद जो चीजे सामने आई कि लड़की ने सापतोर पे कह दिया कि अब लड़के को ही हिंदू बनाया जाएगा क्योंकि अगर प्यार है तो सब कुछ पॉसिबल है अगर मामला प्रेम मुहबत का है तो क्यों लड़की मुस्लिम बने लड़का भी हिंदू बन सकता है अगर लड़का मुस्लिम है वो हिंदू बन सकता है ऐसा लड़की का कहना है और इस पर इस पर तयार हो गए वहां के लोग उनका कहना है कि अग गुजरात के वडोदरा में 23 साल की ब्राहमन लड़की धर्म परिवर्तन कर मुसलिम बनने से निकाह कर लिया मुसलिम लड़के से निकाह किया धर्म परिवर्तन करके मुंबई के बांदरा की मस्जिद में हुए निकाह के बाद लोजिहाद की राजनीत भड़क गई वडोधरा में हिंदू संग्ठणों ने हंगामा शुरू कर दिया जिसके बाद गुजरात पुलिस की एक टीम मुंबई गई और दोनों को लेकर वापस वडोधरा लोटी पुलिस ने लड़के और लड़की को अपने अपने घर भेज दिया अब निकाह करने वाली लड़की का कहना क्या है ये भी सुनीजिए उसने कहा कि मैं लड़के को हिंदू बनाऊंगी लड़की फिलहाल अपने पिता के घर में है सत्ताधारी भारती जंता पार्टी बिजेपी के नेताओं के साथी कई हिंदू संगठनों के लोग लड़की से मिलने के लिए और उसे समझाने के लिए उसके घर पहुचे धर्म परिवर्तन करने वाली लड़की का कहना है कि वह लड़के से पिछले 6 सालों से संपर्क में थी और प्रेम मुहबबत के कारण उसने लड़के से शादी की अपना धर्म परिवर्तन कर लिया लेकिन अब चुकि ये मामला बढ़ गया है और हिंदू संगठनों ने साबतवर पर दबाओ बनाया कहीं ये लवजयाद तो नहीं है तो लड़के ने साबतवर पर घख दिया कि अब वो लड़के को हिंदू बनायेगी और खुद तो हिंदू है भाले ही उसने धर्म परिवर्तन कर लिया है लेकिन एक नियमों की तहाद धर्म परिवर्तन करना और यह का देना कि हम अपने इस्वर को छोड़ देते हैं ये चीजे इतना आसानी से पॉसिबल नहीं है ये नहीं हो पाती है वही चीज वहाँ पे भी कंडिशन लागू हो रहा है वो भले ही मुस्लिम बन गई है लेकिन वो है क्योंकि घरवापसी कर लिये है तो घरवापसी के बाद वो बन गई है हिंदू और उसने कहा है कि वो लड़के को भी हिंदू बनाएगी फिलाल दूसरी तरफ इस मसले को लेकर हिंदू संगठन भी सक्री हो गए है हिंदू संगठनों ने लोजिहात को लेके गुजरात में कानून की मा की है आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में पहले ही ये कानून सक्री हो चुका है उत्तर प्रदेश में लोजिहात का कानून बन गया है और ये कानून ऐसे ही नहीं बना ये कानून इलहाबाद हाई कोड के एक न्याय को मध्य में रखते हुए बना गया है या केंद्र में रखते हुए बनाया गया है ये कानून जिसमें इलहाबाद हाई कोड ने सापतोर पे कहा था कि सिर्फ शादी के लिए धर्म परिवर्तन कर लेकिन शादी के लिए शादी से पहले धर्म परिवर्तन करना ये सही नहीं है और मात्र शादी के लिए कहीं न कहीं आप उस कंडिशन में आप और बहकाओं में आकर आप धर्म परिवर्तन करते हैं इससे आगे चलके समस्याएं खड़ी होती है उस जोड़ी में भी जिस लड सामना करना पड़ता है जिससे उनका जीवन वैवाहिक जीवन कष्ट में होता है इसलिए लावध हाई कोड ने भी कहा और यह चीजें जो कि उत्तर प्रदेश सरकाल ने जो कानून बनाया है धर्म परिवर्तन के खिलाप लौजिहाद के खिलाप साब तोर पे धर्म परिवर् है इसी नियम की मांग गुजरात में भी हो रही है और विभिन विजेपी शासित प्रदेशों में हो रही है इसकी मांग और धीरे-धीरे हर जगह लागू होगा फिलाल इस मामले यह मामला अन्य मामलों से अलग था जहां पे लड़की ने यह कहा है कि साब तोर पे कि करा जाएगा लड़के को हिंदू बनाये जाएगा यह चीजी चलने ही देखना यह होगा कि हिंदू समाज उनको स्विकार करता है कि नहीं करता है फिलाल जुदेरे आप हमारे चैनल के साथ कमेंट बॉक्स में अपनी राय धर्म परिवरतन पे लोजहात पे जरूर जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे बहुत जल्दा रही है ओनली न्यूज ग्रूप की न्यूज मैगजीन दन्य जहां आपको मिलेगी हर कबर सच की तह पर सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यूज वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे